चलिए मित्रों, katha को आगे बढ़ाते हैं, जो कि बहुत ही रोचक है। इतनी देर में सारे चूहे रफू चक्कर हो गए। छेके आने पर अंगूठी मुंह से निकलकर दूर जा गिरी। बिल्ली तो इसी ताक में थी। उसने झट से अंगूठी को उठाया और भाग गई। उधर समर प्रताप जब स्वस्थ हुआ तो उसे पता चला कि उसके मुंह से अंगूठी निकलकर कहीं जा गिरी है। वह उठकर अंगूठी को ढूंढने लगा। उसने सारा कक्ष छान मारा, लेकिन अंगूठी उसे नहीं मिली। वह बहुत परेशान हो गया। वह अंगूठी ढूंढने में आकाश पताल एक कर दे रहा था। उसने आसमान सिर पर उठा रखा था। सारे नौकरों की फौज खड़ी कर रखी थी। सब अंगूठी ढूंढने में लग गए थे। यह समाचार धीरे धीरे पूरे महल में फैल गया कि राजकुमार समर प्रताप की जादुई अंगूठी गायब हो गई है। सलाका तक यह खबर पहुंची तो उसने कहा, यह तो बहुत बड़ा गजब हो गया। जल्दी से चित्रा के महल की ओर चलो, नहीं तो वह यहां से जा सकती है। जरूर यह उसकी कोई चाल होगी। उधर चित्रा के महल में बिल्ली पहुंचने ही वाली थी। इतनी सुंदर और अजीब ढंग की बिल्ली को एक आदमी ने देखा जो आखेटक था और पशु पक्षी बेचने का धंधा करता था। उसने बड़ी फुर्ती से उस बिल्ली को पकड़ लिया। उधर तोता बिल्ली की टोह में निकला था। उसने जैसे ही दृश्य देखा, उसने बिल्ली के पास से उड़ान भरी। बिल्ली ने अंगूठी अपने मुंह से निकालकर जमीन पर डाल दी। तोते ने उसे मुंह में दबाया और उड़ गया। तोता तो आंखों से ओझल हो गया और बिल्ली अब अंगूठी से निश्चिंत थी। उसने आखेटक को जरा सा सावधान देखकर उसकी आंखों में पंजे का भरपूर वार किया। वह करा कर वहीं बैठ गया। इतनी देर में बिल्ली रफू चक्कर हो गई। तोता चित्रा से कह रहा था, राजकुमारी जी, जल्दी से उड़न खटोला मंगवाइए और यहां से निकल चलिए। लेकिन चित्रा वहां से टस से मस नहीं हो रही थी। वह रो रही थी और कह रही थी, मैं अपनी प्यारे बिल्ली के बिना यहां से नहीं जाऊंगी, उसकी जान खतरे में पड़ जाएगी। उसे कुछ नहीं होगा, तोता उसे समझा रहा था। आप हमारी बात मानिए, वह आ जाएगी, वह साधारण बिल्ली नहीं है। नहीं, मैं अपनी जान से प्यारे बिल्ली को छोड़कर नहीं जा सकती। चित्रा को समझाना मुश्किल था। तब तक उसने देखा कि बिल्ली दौड़ती ही आ रही थी, लेकिन उसके पीछे उसने आखेटक को भी दौड़कर आते हुए देखा। राजकुमारी ने तुरंत ही जल्दी से अंगूठी को जल से धोया और कहा, सत्य राजा वासुकी की अंगूठी की जय हो। सत्य सत्य अंगूठी, मुझे जल्दी से उड़न खटोले में बिठाकर मेरे रूप नगर में ले चलो।
तुरंत उड़न खटोला वहां आकर हाजिर हो गया। राजकुमारी चित्रा तोते को लेकर उस उड़न खटोले में बैठ गई। जैसे ही उड़न खटोला उड़ने को हुआ, बिल्ली दौड़ती ही आई। उसने छलांग लगाई और चित्रा ने उसको झुककर गोद में उठा लिया। अब चित्रा अपनी बिल्ली और तोते के साथ मुक्त होकर नीले गगन की सैर करके बहुत ही खुश थी। सफेद बादल आंख मिचौली सी खेलते हुए उसके आसपास ऊपर नीचे से होकर उड़ रहे थे। चित्रा खुलकर हंस रही थी, खिलखिला रही थी। आखिर टक के पीछे पीछे ही सलाका, समर प्रताप और पीछे उनके सैनिकों की टुकड़ी आकर हाजिर हो गई थी। देखते देखते उनकी आंखों के सामने से उड़न खटोला उड़कर दूर आसमान में जा चुका था। अब कुछ नहीं हो सकता था। लोग देखते ही रह गए। हाथ में आई बाजी को वापस जाते देखकर समर प्रताप क्रोध से चीख उठा। उसे एहसास हो गया था कि राजकुमारी चित्रा ने उससे झूठ बोला था और वे तोते बिल्ली ही उसको बचा कर ले गए थे। इसका मतलब वह उसे मूर्ख बना गई थी। वह तिलमिलाता हुआ वापस लौट आया और उसने चंद्र प्रताप के सामने आकर यह घोषणा कर दी कि जब तक मेरा राजकुमारी चित्रा से विवाह नहीं होता तब तक मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। चंद्र प्रताप इस बीच में बहुत शक्तिशाली बन चुका था। उसने गरज कर अपने सेनापति को आदेश दिया, रूप नगर पर चढ़ाई कर दो, अब हम युद्ध में लड़कर चित्रा को जीत कर लाएंगे। उधर उड़न खटोला राजकुमारी चित्रा बिल्ली और तोते सहित रूपनगर में जा पहुंचा। राजकुमारी चित्रा अपने उपवन में उतरी। उसके बाद दौड़कर अपने महल में पहुंची। अपने माता और पिता से मिलकर रोने लगी। उन लोगों ने भगवान को धन्यवाद दिया कि हमारी बेटी सकुशल वापस आ गई है। अरुण के सिर से भारी चिंता उतर गई। राजकुमारी चित्रा ने अरुण की अंगूठी उसको वापस दे दी और कहा, मैं उस दुष्ट सलाका की बातों में आ गई थी और आपसे अंगूठी मांग बैठी, जिसका मुझे फल भुगतना पड़ा, मुझे माफ कर दीजिए। अरुण ने कहा, यह तो उसके बहकावे में आकर हुआ था चित्रा, उस बात को एक बुरा सपना समझकर भूल जाओ। लेकिन चंदनपुर का नाम सुनकर अरुण की मां बहुत क्रोध में थी। उन्होंने अरुण से कहा, आज वह समय आ गया है जब मैं तुमको सारा सच बताऊंगी। यह चंदनपुर का राजा चंद्रकेतु धोखेबाज है। इसने धोखे से मंत्री से मिलकर रात में आक्रमण किया था, जिसमें तुम्हारे पिता महाराज वीरभद्र लड़ते लड़ते घायल हो गए थे। उन्होंने मुझे जबरदस्ती गुप्त रास्ते से निकाल दिया था।
मुझे यह सौगंध देकर कि तुम्हें वंश की रक्षा करनी है। उन्होंने दरवाजा बंद कर दिया था। मुझे नहीं पता कि तुम्हारे पिता महाराज का क्या हाल हुआ होगा, लेकिन मैं तुम्हें लेकर बचकर वहां से निकल आई थी। मेरा नाम सुगंधा है। मैं चंदनपुर की रानी थी और तुम राजकुमार अरुण हो। क्या? यह बात सुनकर चित्रकेतु और लेखमती बहुत प्रसन्न हो गए। वे दोनों कहने लगे, मुझे तो पहले दिन से ही लग रहा था कि यह कोई साधारण युवक नहीं है। इसके चेहरे पर राजकुमारों जैसा तेज था, उन्हीं की तरह प्रतिभा थी। चित्रकेतु ने कहा, चंद्रकेतु दुष्ट प्रवृत्ति का धोखेबाज है, उसी का बेटा समर प्रताप है, यह मानेगा नहीं। अपनी सेना को तैयार रहने का आदेश दो। चित्रकेतु के संचालन में अरुण ने अपनी सेना को तैयार किया। चित्रकेतु की आशंका सच निकली। चंदनपुर से एक दूत आ गया और उसने कहा कि राजकुमारी चित्रा को हमारे हवाले कर दो, वरना हम आपके राज्य पर आक्रमण करेंगे और राजकुमारी को छीन कर ले जाएंगे। अरुण ने क्रोध में कहा, आक्रमण तो हम खुद ही करेंगे। उसके बाद एक भारी सैन्य दल के साथ राजा चित्रकेतु और अरुण चंदनपुर की ओर चल दिए। चंदनपुर की सीमा पर आकर उन्होंने अपना डेरा डाल दिया। चंदनपुर का चिर दुश्मन माधवनगर का राजा विक्रम सिंह भी आकर रूपनगर के अरुण और चित्रकेतु से मिल गया। यह वही माधवनगर था जहां अरुण का पूरा बचपन बीता था। अब एक भयंकर युद्ध शुरू हो गया। यह युद्ध कई दिनों तक चला, लेकिन रूपनगर की सेना चंदनपुर की सेना पर भारी पड़ रही थी। उन्होंने चंदनपुर की सेना को बुरी तरह से परास्त किया और अरुण महल में घुस गया। चंद्र प्रताप महल में छिप गया था। उसको ढूंढते हुए अरुण जब महल के शयन कक्ष में पहुंचा तो उसी में उसने चंद्र प्रताप को छुपे हुए पाया। उसे गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद जब वह बाहर आया तो हाथ में तलवार लेकर समर प्रताप सामने आ गया। अब वही बचा था। समर प्रताप अरुण को देखते ही चौंक पड़ा और बोला, अरे भिखारी मजदूर, तो तू है चित्रा का पति और मेरा दुश्मन। अरुण बोला, तुझे तो शर्म आनी चाहिए। तुझे मैंने एक बार जीवन दान दिया था, वह भूल गया। तूने तो कहा था मैं जीवन भर याद रखूंगा और जब मौका आया तो बदला चुका दूंगा। भीख में तो मैंने तुझे तेरी सांसें दी थी। जब तेरी जान बचाई थी तो मेरी दी हुई जिंदगी पर ही पल रहा है। एहसान का बदला चुकाना तेरे वंश का काम नहीं है, और तू चुकाएगा भी कैसे? तू तो नीच बाप की नीच संतान है। और सुन, मैं मजदूर नहीं, मैं यहाँ का राजकुमार था जिसका राज्य तेरा बाप धोखे से छीन कर राजा बना बैठा है। जाकर अपने बाप से पूछ।
जीवन दान के बदले में मैं तुझे जीवन दान दे सकता हूं। तलवार लहराते हुए समर प्रताप बोला। अरुण हंसकर बोला, तो मुझे क्या जीवन दान देगा, तू तो खुद ही अपनी जान की भीख मांगेगा। उन दोनों में भयंकर लड़ाई शुरू हो गई। जल्द ही अरुण ने समर प्रताप की तलवार को तोड़ डाला। समर प्रताप निहत्था रह गया था। अरुण ने भी अपनी तलवार फेंक दी। अब दोनों में मल्ल युद्ध होने लगा। अरुण ने जल्दी ही समर प्रताप को परास्त कर दिया और समर प्रताप को भी गिरफ्तार कर लिया गया। उन दोनों को कैद खाने में डाल दिया गया। चंद्र प्रताप ने देखा कि जब उसका बेटा समर प्रताप भी कैद में आ गया है तो उसने अरुण से कहा, मैं तुमको एक ऐसी बात बताना चाहता हूं जिससे तुम खुश हो जाओगे। मेरा और मेरे बेटे का जीवन बख्श दो। तुम्हारे पिता जीवित हैं और जेल खाने में हैं। यह सुनकर अरुण को बहुत खुशी हुई। उसने कहा, अगर तुम ना भी बताते तो भी वे जेल खाने में मिल ही जाते, क्योंकि मैं अब जेल खाने के सभी कैदियों को रिहा करने जा रहा हूं। जेल खाने में केवल अब तुम ही दोनों लोग रहोगे, वह भी आजीवन। चंद्र प्रताप और समर प्रताप को अपनी करनी का फल मिल गया था। बाकी उनकी रानियों को और उसके परिवार के सभी सदस्यों को अरुण ने रिहा कर दिया था। वह अपने सोम नगर में वापस चली गई थी। राजा वीरभद्र जेल में पड़े हुए थे। सुगंधा ने उन्हें देखते ही पहचान लिया। राजा वीरभद्र भी सुगंधा को देखकर विह्वल हो गए और जब उन्होंने देखा कि सुगंधा के साथ उनका बेटा अरुण भी है और वह इतना बड़ा हो गया है, तो उनकी आंखों से खुशी के आंसू निकलने लगे। वे तो सोचते थे कि अब कभी जीवन में अपनी पत्नी और बेटे से नहीं मिल पाएंगे। अभी और भी कुछ आश्चर्य उन्हें देखने थे। एक बार फिर से बुरे दिनों का साया छट गया और सभी लोग मिल गए। अब राजकुमार अरुण का जीवन खुशहाल हो गया। राजा वीरभद्र फिर से अपने राज्य चंदनपुर के राजा बन गए। लेकिन एक कहानी अभी बाकी थी जो अरुण के मन को परेशान कर रही थी, और वह कहानी उसे अचानक ही पता चल गई। जब उसकी सास रानी लेखमती अपनी बेटी चित्रा से रो रो कर कह रही थी, देखो बेटी, किस्मत की बात होती है। आज कितना अच्छा लग रहा है जब सारे विपत्ति के बादल हट गए और खुशियों का मुस्कुराता हुआ सूरज हमारे सामने हंस रहा है। कितने दिनों से बिछड़े हुए लोग मिल गए और असंभव सा लग रहा काम हो गया। जब अरुण का खोया हुआ राज्य मिल गया, यहां तक कि उसके खोए हुए पिता भी मिल गए, जिसकी उसने कभी उम्मीद भी नहीं की थी। भगवान मुझ पर भी इसी तरह से तरस खा जाते और मुझ दुखियारी माँ की आत्मा को भी शांति मिल जाती। बेटी, कभी भी मेरे मन का सुकून नहीं मिला।
मैं अपने बेटे पराग के लिए हमेशा मन ही मन रोती रही हूँ। इसी प्रकार कहीं से मेरा बेटा भी मुझे मिल जाता तो कितना अच्छा रहता। माँ, जो चीज होने की नहीं है उसे रो रो कर अपने दिल को क्यों दुखी करती हो? और पिताजी को सुनने को मिलेगा तो वह भी दुखी होंगे। मुझे क्या दुख नहीं होता? जब जब मैं अपने भाई को याद करती हूँ तो मेरे आंसू बहने लगते हैं, लेकिन इसके अलावा मैं कर भी क्या सकती हूँ? अचानक ही वहां अरुण को देखकर दोनों चुप हो गई। लेकिन अरुण ने यह पहली बार सुना था। उसे जानने की उत्सुकता हो गई और उसने जिद करके जब पूछा तो रानी लेखमती ने बताया, राजकुमारी चित्रा से दो साल बड़ा मेरा एक बेटा भी था। चित्रा के पिताजी महाराज चित्रकेतु जब शिकार खेलने के लिए जाया करते थे तो वहां से लौटकर अपने शिकार की विचित्र kathaye सुनाते थे, जिन्हें पराग बड़े चाव से सुना करता था। कभी कभी वह भी जिद करता था कि मैं भी आपके साथ चलूंगा, लेकिन वे कहते थे कि तुम अभी बहुत छोटे हो, तुम नहीं जा सकते। और एक दिन उसने बहुत जिद ठानी। अपने बेटे की जिद के सामने महाराज झुक गए। आखिरकार वह उसके साथ चला ही गया। जंगल में जगह जगह घूमा, जगह जगह के पशु पक्षी उसने देखे, उसे बहुत अच्छा लगा। फिर वह जिद करके जब तब जाने लगा और एक दिन किसी लड़ाई में पड़ोस के राज्य के राजा ने तुम्हारे पिताजी को बुलाया तो वे अपनी सेना लेकर उसकी मदद करने वहां पहुंच गए। इस समय तक तो पराग युवा अवस्था में आ चुका था, उसमें नया जोश भरा था, इसलिए अपनी जिद के आगे वह किसी की भी नहीं सुनता था। उसने अपने ही हम उम्र मंत्री के बेटे कृपाल को साथ लिया। कृपाल उसे अपने साथ ले गया। वह जंगलों में शिकार करने के लिए निकल गए। मैंने उसे बहुत मना किया, लेकिन वह नहीं माना। उसके बाद वह वहां से गायब हो गया। वह फिर आज तक नहीं लौटा और उसके साथ कृपाल भी नहीं लौटा, वह भी गायब है। उसे बहुत ढूंढा महाराज ने, अपने सैनिक और गुप्तचरों का जाल बिछा दिया, लेकिन आसपास कहीं भी उसका कोई भी पता नहीं मिला। तब से महाराज भी बहुत दुखी रहते हैं। यह कहानी सुनकर अरुण को बहुत दुख हुआ। उसने सोचा कि मेरा चंदनपुर का राज्य है और यहाँ का राज्य उन्होंने मुझे दे दिया है, जबकि यहाँ का राज्य पराग का है और वह राजा बना बैठा है। उसका मन उसको धिक्कारने लगा। उसने सोचा, अगर पराग जीवित है तो वह उसको ढूंढ कर लाएगा और अपने माता पिता के समान सास ससुर को उनका बेटा लौटाकर उन्हें मानसिक सुख देगा। इस तरह से उनका उत्तराधिकारी भी मिल जाएगा। लेकिन अरुण ने उन्हें कोई आश्वासन नहीं दिया और वह वहां से चला गया।
अरुण अब एक नए अभियान पर निकल पड़ा और वह अभियान था पराग को खोजने का। उसने राजा चित्रकेतु से एक दिन कहा, पिताजी, आपने तो शिकार के लिए यहाँ के बहुत से जंगल देखे हैं, एक दिन मुझे भी शिकार के लिए ले चलिए ना। चित्रकेतु ने उदासीनता से कहा, बेटा, मेरा शिकार, राजपाट सबसे चित्त उचट गया है। मेरे मन में वैराग्य उत्पन्न हो रहा है, इसलिए तो मैंने अपना राजपाट तुम्हें सौंप दिया, वरना मैं खुद ही राजा नहीं बना बैठा होता। लेकिन फिर भी आप मुझे एक बार वह स्थान दिखा दीजिए जहां पर आप शिकार खेलने के लिए जाया करते थे। अरुण ने जिद की। ठीक है, बेमन से ही सही राजा चित्रकेतु पराग के साथ चलने के लिए तैयार हो गए। उन्होंने मंत्री कृपा निधान को आदेश दिया, एक सशस्त्र दल बल सजाकर तैयारी करो, हम शिकार के लिए जाएंगे। इतने सालों के बाद राजा शिकार के लिए जाएंगे, यह सुनते ही एक हर्ष की लहर दौड़ गई। राजा की उदासीनता को सब जानते थे। खुद मंत्री कृपा निधान भी तो अपने बेटे कृपाल के कारण दुखी रहता था। राजा की आज्ञा को मानकर एक बड़ा दल बल शिकार के लिए तैयार हुआ और रवाना हो गया। अरुण के लिए यह एक नया अनुभव था। सबसे उसे जानवरों का शिकार करना पसंद नहीं था, लेकिन यह राजाओं का धर्म होता है, यह उसने सुन रखा था और धर्म तो वह पालन करता था, लेकिन जानवरों का शिकार करना उसने स्वीकार नहीं किया। वह तो हर जगह को देख रहा था, परख रहा था और उनका दल बल आगे बढ़ा जा रहा था। जहां कहीं भी ले जाते अपना पड़ाव लगा देते और घोड़े पर बैठकर अरुण जंगल को छान मारता। खूंखार जानवर आहट सुनकर वैसे भी भाग जाते थे और उस पर किसी खतरनाक जानवर ने हमला नहीं किया था। उसके लिए उसके धनुष बाण तैयार थे। कहीं भी कोई भी असामान्य बात पता नहीं चल रही थी। वह स्वयं जाकर आसपास के कबीलों में और हर जगह पता करता कि शायद कोई ऐसी घटना घटी हो, कभी कोई राजकुमार यहाँ आया हो, उसके साथ कोई घटना हुई हो। बड़े दूर दूर तक के जंगल उसने छान मारे। उत्तर दिशा की ओर अब आखिरी जंगल बचा था, जो नंदन वन के नाम से मशहूर था। उसने सुना कि यह जंगल बहुत ही रहस्यमयी है। राजा चित्रकेतु ने इस जंगल में जाने से मना कर दिया और कहा, अब तो सभी इलाके देख लिए हैं, अब लौट चलो। कोई कहता था यहाँ पर गंधर्व आते हैं और घूमते हैं, कोई कहता था यहाँ पर परियां आती हैं। कुछ कहानियां ऐसी फैली थी कि यहाँ जादूगरों का डेरा है। चित्रकेतु की बात मानकर अरुण ने वहां से डेरा उखाड़ लिया। सभी लोग वापस रूपनगर लौट आए। राजा चित्रकेतु को यथास्थान सुरक्षित पहुंचाकर रात में ही अरुण ने अपना घोड़ा तैयार किया और वहां से चुपचाप निकल गया। अब उसका घोड़ा बड़े वेग से नंदनवन की ओर दौड़ा चला जा रहा था। उसके मन में एक बहुत बड़ी उथल पुथल मची थी कि आखिरकार उस जंगल के कौन से रहस्य हैं। उसका मन कहता था कि पराग और कृपाल का पता उसे इसी जंगल में मिलेगा। जरूर वे इसी जंगल में आकर गुम हुए हैं, वह उन्हें खोज कर ही रहेगा। अरुण रात भर अपने घोड़े को दौड़ाता रहा। आखिरकार वह नंदनवन में पहुंच ही गया। उसने अपने इष्ट देव का स्मरण किया और अपने हाथ की जादुई अंगूठी को देखा, लेकिन साथ ही साथ अंगूठी देते समय नागराज ने जो कहा था वह भी उसे याद आया। कभी भी इस अंगूठी का दुरुपयोग मत करना और केवल अपने ही हित और मनोरंजन के लिए भी उपयोग मत करना। इसका तभी उपयोग करना जब प्राण संकट में हो, अति आवश्यक हो अथवा किसी दूसरे का भला करना हो। इसलिए वह जब चाहता तो अंगूठी का उपयोग करके सब कुछ पता लगा सकता था, लेकिन वह अंगूठी का दुरुपयोग नहीं करना चाहता था और अपने नियम पर दृढ़ था। जंगल में प्रवेश करके वह अंदर घुसता ही चला गया। यह जंगल बहुत ही विशाल था। उसके कंधे पर तरकश, हाथ में धनुष बाण था। वह किसी भी खतरे से निपटने के लिए प्रतिपल तैयार था। जंगल में विचित्र विचित्र तरह की आवाजें आ रही थी। यह समझ में ही नहीं आ रहा था यह किसी जानवर की आवाजें थीं या किसी इंसान की। वह बड़ी सावधानी से आगे बढ़ा जा रहा था। अचानक उसे सिंह की तेज दहाड़ सुनाई दी। वह सतर्क हो गया। दहाड़ अब की बार उसके बिल्कुल नजदीक गूंजी थी। जंगल थर्रा उठा। उसने सामने देखा, एक भयानक सिंह उसकी ओर झपट रहा था। उसने तरकस से तीर निकाला और तीर सिंह की ओर छोड़ा। अचूक निशाना था। तीर शेर के मुंह में जाकर लगा और अगले ही पल में उसके कई सारे तीर शेर के मुंह में मारे। उसने हैरानी से देखा कि मरने के बजाय सिंह अपना रूप बदल रहा था। मित्रों, katha का यह भाग आपको कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताइएगा और आगे की katha सुननी है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा।
दोस्तों, आपको यह katha कैसी लगी अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।